Hey guys, good evening, कैसे हैं आप लोग? Hello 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 hello, कैसे हो भाई? एम आई ऑडिबल? क्या मेरी आवाज आ रही है? Hello hello hello, good evening, hello yo, आवाज आ रही है भाई, है ना? आवाज वगैरह आ रही है। हम एक काम करते हैं, हम थोड़ा सा शिफ्ट हो जाते हैं राइट साइड में, सो that आपको ऑप्शंस देखने में कोई भी दिक्कत ना हो। चल यहाँ शिफ्ट हो जाते हैं अपन, ताकि आप लोगों, मेरे प्यारे प्यारे बच्चों को राइट साइड में इधर पे ऑप्शंस दिखते जाए। I am sorry, चलो भाई आ गए क्या? ये चैट कहाँ गया? ये रहा चैट। नमस्कार, good evening, I am doing great. Volume बढ़ा लीजिए। अच्छा, ओ सॉरी, मैंने माइक ही नहीं पहना था भाई। अब वॉल्यूम बराबर आएगा। हाँ जी, अब वॉल्यूम सही हो गया, बता दो भाई, ठीक है। ये कौन बोल रहे हैं? गुलाम हसन कादरी साहब, बस आ, एक घंटे में हो जाएगा, ठीक है। अब सही है आवाज? चलो चलो चलो, very good evening, very good evening, thank you so much Rupali, God bless you. Page number बता दें आपको, ठीक है, ये है मॉड्यूल का page number 345, page number 345 है, ठीक है, मॉड्यूल का। चलिए भाई साहब, हाँ हाँ, जीटीजी बोल के आए हैं क्या सब्जेक्ट, ठीक है। मैंने देखा पार्शी मैम का फोन आया था, पार्शी मैम ने कहा सर आपने क्या बोला है बच्चे को, हाँ तुम लोग बहुत परेशान कर दिया पार्शी मैम को, ठीक है। So I hope you guys are doing well. कैसे हो? आई होप सब बढ़िया है बेटा, है ना। शुरू करते हैं without wasting any time, without wasting any time. हम लोगों ने कल क्या देखा था? हम लोगों ने कल अल्फाबेट्स देखे थे। जिसने नहीं देखा है कल का लेक्चर, चलो एक बार रिवाइज भी करवा दूं मैं, है ना, एक बार रिवाइज भी करवा दूं भाई साहब। अगर आप लोग लेक्चर्स अल्फाबेट्स की बात करें तो हम लोगों ने कल ये देखा कि कौन सा अल्फाबेट कौन से नाम नंबर पे आता है, ठीक है। ई से इवनिंग, पाँच पाँच बजे इवनिंग होती है भाई। मैच था फिक्स, उसने मारा six, G seven countries, H को बंद किया एट हो गया। I know, दोस्त नालायक रहता है सब में बोलता है I know I know, मुझे सब पता है, ऐसा बोलता है। जम्मू कश्मीर में दस ग्यारह गोलियां, है ना भाई। पढ़ाई के दौरान अगर लव के चक्कर में पड़ गए तो बारह बज जाएंगे जिंदगी के और करियर के। तो भाई साहब मैं तेरा मैं तेरा वाला गाना, एन फोर्टीन, मम्मी ने मारे पंद्रह सोलह चाटे, तो हमने याद किया ओ पापा को, ठीक है भाई। क्वेश्चन था खतरा, है ना, खतरा क्यू क्वेश्चन, खतरा सत्रह। फिर रन मशीन विराट कोहली साहब, सन तारा उन्नीस बीस, ठीक है। फिर you give me twenty one, ये तो आप लोग को याद ही हो गया होगा, है ना। फिर ये ट्वेंटी टू, हम दो हमारे दो, ये इसको सीधा कर दिया ट्वेंटी थ्री, ये सब चीजें आप लोगों को याद हो गई होगी, ऐसी मैं आशा करता हूं, ऐसी मैं उम्मीद करता हूं, ठीक है। अब भाई साहब हम लोग आज क्या करेंगे, आज सीधा बढ़ते हैं अपन लोग सैंपल क्वेश्चंस पे। मुझे ऐसा लगता है कि भाई सैंपल क्वेश्चंस करने की बारी जो है वो आ गई है, ठीक है। तो अगर हम बात करें, अगर हम बात करें तो भाई साहब बड़े प्यार से सैंपल क्वेश्चंस, ठीक है, हम लोग करेंगे। Are you guys ready? अगर आप लोग रेडी हैं तो जीटीजी बोल दो भाई। अगर आप लोग रेडी हैं, अगर आप लोग रेडी हैं तो जीटीजी बोल देंगे मेरे भाई, फिर हम आगे बढ़ जाएंगे मेरे भाई फटाफट। Hi Isha, thank you so much, God bless you. Like ठोक देंगे भाई, लाइक और वॉचिंग में बहुत इंबैलेंस है यार, लाइक ठोक देंगे, है ना। क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है। चलो फटाफट सैंपल क्वेश्चंस कर लेते हैं भाई। देखो आप लोगों को एग्जाम में क्वेश्चन कैसा आएगा, एग्जाम में इस टाइप का क्वेश्चन आ सकता है। क्या बोला है भाई, आप लोगों को सवाल में बोला है कि कंप्यूटर जो है, ये वर्ड कंप्यूटर जो है उसको इस तरीके से कोड किया है। अब इसको डिकोड करने के लिए आपको सबसे पहले क्या करना है, कंप्यूटर और ये वर्ड का पैटर्न खोजना है। तो देखो भाई हम क्या करेंगे, हम ढूंढेंगे कंप्यूटर और ये वर्ड का क्या रिलेशन है वो ढूंढेंगे, ठीक है। <coughs> एक्सक्यूज मी एक सेकेंड, हाँ जी हाँ जी सॉरी यार, बुढ़ापा आ रहा है यार, थोड़ा खांसी वासी आ जाता <laughs> चलो होता है। चलो कंप्यूटर और ये वर्ड का रिलेशन सोचना है हमें। अब अगर आप गौर से देखो कंप्यूटर और ये वर्ड को अगर आप गौर से देखोगे तो भाई देखो इसने किया क्या है, एक सेकेंड, हाँ कंप्यूटर और ये वर्ड, ये रहा कंप्यूटर और ये उसका कोड। भाई देखो सी सी और आर बहुत दूर दूर है, है ना, ओ और एफ, है ना। बट अगर आप गौर से देखोगे इसे तो यार ये सी जो है, ये सी तो यहां दिख रहा है और उसी तरीके से ये जो आर है ये आर भी यहां दिख रहा है। तो अगर हम इसका कोड लिखें, अगर हम इसका कोड लिखें तो इसने क्या किया है, जरा गौर से देखो, सी Sorry R F U V Q N P C, है ना। ये कोड बनाया है, किसका कोड बनाया है बेटा? कंप्यूटर का। बेटा प्लीज ध्यान से सुनना, अभी आपको बिना, अभी आप पेन पेपर के साथ में प्रैक्टिस करेंगे, जो मैं बोल रहा हूं आप सुनो, सिर्फ जो मैं बोल रहा हूं वो आप सुनो। अभी पेन पेपर के साथ में प्रैक्टिस करेंगे, दूसरी बार बिना पेन पेपर के साथ में आप प्रैक्टिस करोगे, और तीसरी बार ओरली, है ना। बिना पेन पेपर के मतलब भाई अगर आपको सपोर्ट लगता है तो पेन पेपर का ले लेना, बट कोशिश करना ओरली सॉल्व कर ले। तीसरी बार ओरली सॉल्व करना है, ठीक है। अब अगर आप गौर से देखोगे तो यार ये जो सी है, ये सी यहां पे दिख रहा है, ठीक है, ये आर यहां पे दिख रहा है। अच्छा, अब इससे एक चीज समझ में आ रही है कि यार इसने पहले दो अल्फाबेट्स जो उसको रिवर्स तो किया है। आगे देखो भाई, ओ, ओ के बाद में यहां पे देखो प्लस वन करो, ओ प्लस वन किया तो क्या आएगा? पी आएगा। ओ प्लस वन किया तो पी आएगा, बराबर। बेटा अब अगर कोई आंसर दे रहा है तो मुझे ऐसे आंसर नहीं चाहिए, मुझे आपके पैटर्न के साथ में आंसर चाहिए। कैसे आंसर देना मैं वो भी बता देता हूं। देखो यहां पे हुआ क्या है, यहां पे सी को उसने रिवर्स कर दिया है ना, O प्लस वन किया पी आता है, O प्लस वन करोगे तो क्या आएगा बेटा? पी आएगा, ये पी आ गया, ठीक है। M प्लस वन करोगे तो क्या आएगा? N आएगा, N आ गया। P प्लस वन करोगे तो Q आएगा, ये आ गया Q। U प्लस वन करोगे तो V आएगा, T प्लस वन करोगे U आएगा, E प्लस वन करोगे F आएगा, और ये R को एज इट इज लिया है। मतलब इसने किया क्या है बच्चे, इसने पहले और आखिरी अल्फाबेट को, मतलब पूरे ही वर्ड को एज इट इज रिवर्स कर दिया है, पहले और आखिरी अल्फाबेट को एज इट इज रखा है रिवर्स करके, और बीच के सारे लेटर्स को उसने क्या किया है, बीच के सारे लेटर्स को उसने plus one plus one plus one plus one कर दिया है, ठीक है। अब ये आपका क्या है बेटा, ये है आपका पैटर्न, मतलब आपको ये चीज, ये पैटर्न आपको यहां पे लगाना है, है ना। मेडिसिन को आपको लगाना है। अब अगर आप मेडिसिन को रिवर्स करो तो ई पहले आ जाएगा, अगर आप देखो तो क्या आएगा, पहले आएगा ई, एन प्लस वन करो क्या आएगा ओ, आई प्लस वन करो, आई प्लस वन है ना, I J, C plus one D, I plus one J, D plus one E, फिर ई प्लस वन एफ, और ये एम एज इट इज। समझा क्या? अरे समझ में आया क्या? समझा गाइस? समझ में आया क्या गाइस? पहला वाला कैसे किया ये समझ में आया?
ऑप्शन डी सही बोल रहे हैं, एकदम सही बोल रहे हैं, ठीक है, एकदम सही, समझ में आ गया, जीटीजी बोल देंगे, ठीक है। चलो very good very good, next इस पे बढ़ते हैं भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। अब देखो, in a certain in a certain code language, in a certain code language A is written as B, B is written as C। मतलब यहां पे हो क्या रहा है, plus one plus one plus one हो रहा है। यहां पे क्या हो रहा है, एक एक अल्फाबेट आगे बढ़ रहे हैं, एक एक लेटर्स आगे बढ़ रहे हैं। ए का बी हो रहा है, बी का सी हो रहा है, सी का, अरे भाई साहब एक एक लेटर क्या हो रहा है, आगे बढ़ रहे हैं, एक एक लेटर हम आगे बढ़ रहे हैं, ठीक है। तो भाई साहब ए का बी हो रहा है, बी का सी हो रहा है, सी का डी हो रहा है, एंड सो ऑन। तो उसने बोला स्मार्ट को कैसे लिखेंगे, तो आपको क्या करना है, I am sorry, plus one करना है सब में, भाई साहब प्लस वन करना है सब में। भाई एस प्लस वन क्या होगा, एस प्लस वन होगा टी, एम के बाद में क्या आता है, एन आता है, ए के बाद में बी आता है, आर के बाद में एस आता है, टी के बाद में यू आता है, है ना। ये रहा भाई, क्या आएगा answer, option C, option C. Can you see the answer is C. समझ में आया क्या? Yes, very good, plus one plus one plus one कर रहे हैं, क्या बात है। अच्छा चलो, ये अगर आपको समझ में आया है, अगर आपको ये समझ में आया है ना, तो हमारे प्यारे से, हमारे सबसे प्यारे, बताओ भाई सूरज सर का कोड क्या रहेगा, बताओ। सूरज सर को, सूरज सर को कोड करके बताओ, देखते हैं कौन सबसे पहले आंसर देगा। सूरज सर को कोड करके बताओ कौन सबसे आंसर, सबसे पहले आंसर देगा, देखते हैं। ऋतुजा ने सबसे पहले आंसर दिया है, ऋतुजा देख ले एक बार, हाँ ऋतुजा, वंशिका, यश, पूर्वी, रिया, अमायरा, रूपाली, शुभश्री, क्या बात है, आयुषी, कुमकुम, महक, वैष्णवी, रिद्धि, दीक्षा, श्वेता, मुस्कान, सृष्टि, भार्गवा, शुभ्रो, सुफ्रा, मैं शायद नाम बहुत गलत बोल रहा हूँ, sorry for that, Kritika, Rimjhim, Ankita, Aditya, Tariq, very good very good very good. समझ में आया भाई साहब? Plus one plus one plus one करना था ना, plus one plus one plus one, S का बन जाएगा टी, यू का बन जाएगा वी, आर का बन जाएगा एस, ए का बन जाएगा बी, जे का बन जाएगा के, ये बन गया code, plus one plus one plus one. कठिन है क्या भाई? अरे कठिन है क्या बताओ, ठीक है चलो आगे।
देखो इफ रिपल्स, इफ रिपल्स, इसने क्या कहा है सवाल में, कह रहा है if ripples, if ripple is written as ये। अब भाई देखो आर सिक्स पे आता है क्या? क्या आर वाला अल्फाबेट, आर अल्फाबेट सिक्स पे आता है क्या? नहीं, आर सिक्स पे नहीं आता है, है ना, आर सिक्स पे नहीं आता है। तो भाई साहब ये क्या है, ये सिंपल सब्सटीट्यूशन है, है ना। एल जो है वो एट पे नहीं आता है, मतलब ये क्या है, ये सिंपल सब्सटीट्यूशन है। ये क्या है, ये सिंपल सब्सटीट्यूशन है। एक सेकेंड गाइस, हाँ जी, ये क्या है, ये सिंपल सब्सटीट्यूशन है, ठीक है, सिंपल सब्सटीट्यूशन। तो भाई साहब इसने क्या कहा, पिलर को कैसे कोड करोगे, पिलर को कैसे कोड करोगे, उसने कहा भाई देखो पी का कोड कहाँ है, अगर आप देखो ये रहा पी, है ना, और कहाँ है पी, ये रहा पी, ये है थ्री, ठीक है। फिर इसके बाद में आई का क्या बनता है, ये रहा आई, आई का है वन। फिर उसके बाद में एल, ये रहा एल, एल के लिए क्या है, एट है, तो एट डबल एट। ई का क्या है, ये रहा ई, ई के लिए क्या है, टू है। आर कहाँ है, ये रहा आर, आर के लिए क्या है, सिक्स है। Three one eight eight two six, three one eight eight two six, three one eight eight two six, option A, option A. समझ में आया क्या? आंसर्स मत देखना गाइस, आपके पास देखो मैंने आंसर्स तो छुपा दिए हैं, बट आप लोग अगर आंसर्स नहीं देखोगे तो अच्छा रहेगा, है ना। सबसे अगर आप आंसर्स देख के आंसर करोगे तो वो अपने साथ धोखा करोगे, और जिंदगी में याद रखना दुनिया का सबसे बड़ा धोखा है खुद के साथ धोखा करना, ठीक है। पहले खुद को धोखा मत दो, बाकी को देख लेंगे यार, ठीक है। क्या ये चीज क्लियर है? फिजिक्स वाला लव यू टू बेटा, थैंक यू सो मच। नहीं बट फिजिक्स वाला यार बहुत, मतलब बहुत ही बढ़िया जो सर हैं, मस्त है। चलो एनीवेज आगे बढ़ते हैं, इंस्पिरेशन है सबके लिए। चलो आगे बढ़ते हैं भाई साहब, आगे बढ़ते हैं, समझ में आया, आगे बढ़े, लेट्स मूव ऑन। अब यार देखो कितना आसान, कितना आसान भाई। Flower, flower is written as 36। अब आप बोलोगे सर फ्लावर को 36 के तौर पे कैसे लिखा, फ्लावर को 36 के तौर पे कैसे लिखा, फ्लावर उसको 36 के तौर पे कैसे लिखोगे ये बताओ। थैंक यू राहुल मेरे भाई, गॉड ब्लेस यू। फ्लावर को 36 के तौर पे कैसा लिखेंगे? Sanskriti God bless you, thank you.
कैसे लिखेंगे फ्लावर को 36? मेरे भाई फ्लावर को 36 के तौर पे कैसे लिखेंगे? अरे यार देखो ये एफ जो है, अगर आप नंबर सोच रहे हो तो गलत हो जाओगे, नंबर सोचोगे तो गलत हो जाओगे। सर एफ 6 पे आता है, एल 12 पे आता है, ओ 15 पे आता है, टोटल करने जाओगे 36 से ज्यादा जाएगा, गलत हो जाएगा। अरे सिंपल यार, 1 2 3 4 5 6, 6 इंटू 6 36 मेरे भाई, 6 इंटू 6 36, समझा? 6 इंटू 6 36, समझ में भाई? देखो 1 2 3 4 5 6 7 8 9, भाई 9 9 से 81, ये रहा 81। चलो ठीक है, क्या बोला वो, हाउ टू कोड, ओ हो हो, 1 2 3 4 5 6 7, भाई 7 इंटू 7। ऑप्शन देखेंगे नहीं, हमारे हिसाब से आंसर 49 है, ऑप्शन में ढूंढ लो है क्या, ऑप्शन में देखो 49 आंसर, भाई ये रहा 49, 49, 49 इज द आंसर। चलो ये समझ में आया तो भाई मेरे को एक बात बताओ, अगर ये समझ में आ गया, ये समझ में आ गया तो भाई साहब आप मुझे बताएंगे एडमिन सर का बताओ भाई कोड नंबर, एडमिन सर का कोड नंबर बताओ, एडमिन सर का कोड नंबर बताओ। अगर ये समझ में आ गया है तो एडमिन सर का कोड नंबर बताओ। Very good Nayan, Nayana, sorry Nayan नहीं, नयना ने सबसे पहले आंसर, रिया, गोपाल, महक, रूपाली, रिद्धि, चैतन्य, आयुष, गायत्री, सोनाली, भार्गवा, आदित्य, रिद्धि, ओके ओके ओके, क्या बात है, अब बारिश हो गई, अब बारिश हो गई, अब बारिश हो गई, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है। आ, एक और एक एग्जाम्पल दूं, मैं बना के देता हूं, रुको एक बना के देता हूं आप लोगों को एग्जाम्पल। अगर ये इसमें मजा आ रहा है तो फिर आ, अगर कैट 24 है, अगर कैट 24 है तो बैट क्या रहेगा बताओ? अगर कैट 24 है तो बैट क्या रहेगा? अगर कैट 24 है तो बैट क्या रहेगा?
हाँ हाँ पकड़े गए ना, पकड़े गए ना। मैंने क्या बोला, मैंने <laughs> सवाल तो पूरा सुनो, खुशबू ने सही आंसर दिया है, है ना। बाकी लोग तो आ गए, बाकी लोग आ गए, बाकी लोग आ गए ना, जाल में फंस गए कि नहीं फंस गए, जाल में फंसे कि नहीं फंसे ये बताओ। आपको क्या लगा कि अभिजीत भैया ऐसे ही कर देंगे, सिंपल सिंपल रखेंगे अभिजीत सर? अरे भाई वैसा नहीं है, यहां मैंने खेला कर दिया आप लोगों के साथ में, है ना। देखो इंस्टीट्यूट भी आपके साथ में ऐसा चमत्कार कर देती है भाई। कैट, अब यहां पे नंबर नहीं है, यहां पे अगर नाइन रहता तो बात अलग रहती, बट नाइन दिया है क्या नहीं। अब देखो सी आता है थ्री पे, ए वन पे आता है, ये ट्वेंटी पे आता है, टोटल करो कितना होता है ट्वेंटी फोर, टोटल कितना होता है ट्वेंटी फोर। भाई बैट का क्या आएगा, ये आता है टू पे आता है वन पे आता है ट्वेंटी पे, कितना आ रहा है ट्वेंटी थ्री। समझा? हर बार एक जैसे सवाल नहीं रहेंगे, ये हम टाइप्स ऑफ क्वेश्चन देख रहे हैं। क्या सर यही सवाल रिपीट होंगे क्या? नहीं, इस टाइप के क्वेश्चन आएंगे, ये बात समझ लो बेटा, झूठे सपने नहीं दिखाऊंगा आप लोगों को। ये टाइप के क्वेश्चन आएंगे, यस हंड्रेड परसेंट ये टाइप के क्वेश्चन आएंगे। क्या सेम क्वेश्चन आएंगे? चांसेस कम है, झूठ नहीं बोलूंगा। सेम क्वेश्चन, अरे यार वही क्वेश्चन, इतना तो इंस्टीट्यूट ये नहीं है, है ना, सेम क्वेश्चन रिपीट कर नहीं, बट हाँ सेम टाइप के जरूर आएंगे। क्या ये चीज क्लियर है, है ना? आम्या पांडे दिख रहा है बेटा आपका नाम, चलो ठीक है, चलो आगे बढ़े। अब यार क्वेश्चन नंबर फाइव जो है ना बेटा, प्लीज ध्यान रखना, ये क्वेश्चन नंबर फाइव जो है ये अपन लोग सबसे आखिरी में करेंगे। क्वेश्चन नंबर फाइव और इसके जो भाई लोग हैं ना, क्वेश्चन नंबर फाइव और ये इसके जो भाई लोग के सवाल है, अरे ये वाला, ठीक है, question number six, question number six ये अपन करेंगे लास्ट में, है ना। इसको समझने के लिए थोड़ा सा दिमाग खुला रहना जरूरी, बहुत आसान है, कोई बड़ी बात नहीं है उसमें, बट लास्ट में करेंगे, आप चिंता मत करो उसका, ठीक है। चलो हाँ जी, ये वाला, ये वाला जो बचपन में खेलते थे ना अपन, उसका आ गया, जो बचपन में खेलते थे उसका सवाल आ गया। चलो एक सेकंड ना, एक सेकंड रुकना।
बचपन के सवाल आपके स्क्रीन के सामने ये रहे, बचपन, ठीक है। चलो लौट चले बचपन में। क्या बोला है? If rain is called water, please ध्यान से सुनना, ये शब्दों को, ये सवाल को इंटरप्रीट कैसे करना है। ये जो रेन है ना, ये वर्ड हो गया, ये क्या हो गया, ये हो गया आपका वर्ड, और इज कॉल्ड वाटर मतलब ये क्या हो गया, ये होगा आपका कोड, ठीक है। अब वैसे ही आगे देखो, अब मैं क्या करता हूं, मैं वर्ड को वर्ड को ग्रीन कलर से लिख देता हूं, अंडर ये अंडरलाइन कर देता हूं, और कोड को रेड कलर से, ठीक है भाई। Water is called, water is called air, ठीक है। Air is called cloud, cloud is called sky, sky is called sea, sea is called road, ठीक है। वेयर डू एरोप्लेन्स फ्लाई, इसने सवाल क्या पूछा, सवाल पूछा है एरोप्लेन। मुझे नॉर्मल आंसर दो, मुझे कोड वाला आंसर मत दो, मुझे नॉर्मल आंसर दो कि एरोप्लेन कहां उड़ते हैं, एरोप्लेन कहां उड़ते हैं, मुझे नॉर्मल आंसर दो। ये इसका आंसर नहीं, हिंदी में लिख के बता दो कहां उड़ते हैं एरोप्लेन, है ना, आसमान में उड़ते हैं। एरोप्लेन कहां उड़ते हैं बेटा, आसमान में उड़ते हैं, बराबर। एरोप्लेन कहां उड़ते हैं मेरे बच्चे, आसमान में उड़ते हैं। अब हमें आसमान का कोड वर्ड बताना है, हमें यहां पे आसमान मतलब क्या है, स्काई। हमें यहां पे किसका कोड वर्ड बताना है बेटा, हमें यहां पे बताना है स्काई का कोड वर्ड। क्या ये चीज क्लियर है, समझा क्या, है ना। हमें क्या बताना है, हमें यहां पे स्काई का कोड वर्ड। क्या चीज क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है कि नहीं, है ना। हमें यहाँ पे स्काई का कोड वर्ड बताना। तो भाई स्काई का कोड वर्ड क्या है, स्काई का कोड वर्ड है सी। तो हमारे आंसर के लिए एरोप्लेन कहाँ उड़ रहे हैं, सी में उड़ रहे हैं। बेटा इंटरप्रिटेशन समझ में आया तो जीटीजी बोल देंगे, अगर इंटरप्रिटेशन इसको कैसे सॉल्व किया वो समझ में आया तो जीटीजी बोल देंगे। यहां पे शब्द का कोड बताने की बात किया है बेटा। फिजिक्स वाला यस बेटा जॉब के साथ कर सकते हैं, ठीक है, क्लियर है बच्चे, okay great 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 great. यार लाइक नहीं किया यार, वीडियो को लाइक नहीं किया, ये ये ऐसा क्यों हो रहा है, वीडियो को लाइक कर दो। एंड जो आपके दोस्त CSEET कर रहे हैं आप उनके साथ शेयर कर दो अगर आपको अच्छा लग रहा है तो। भाई तू भी देख, ये फ्री है, तू भी देख ले लेक्चर, तेरा भी भला हो जाएगा, है ना, बोल दो उसको, ठीक है। चलो आगे बढ़े।
भाई ऑरेंज, ये ये आप लोग बताएंगे, ये ये वाला सवाल का जवाब आप बताएंगे। Orange is called lemon, lemon is called flower, flower is called fish, fish is called tail, tail is called pen, what is rose? भाई साहब रोज क्या है, रोज क्या है बताओ, रोज क्या है, है ना, रोज क्या है भाई? देखो रोज फ्लावर है, बट फ्लावर का कोड बताना है, फ्लावर का कोड बताना है। तो भाई फ्लावर है, फ्लावर का कोड है फिश। मछली जल की रानी है, जीवन उसका पानी होगा। भाई हमारा आंसर है, हमारा तो आंसर है, हमारा क्या है आंसर। समझ में आया क्या? इज दिस क्लियर मेरे बच्चे? ठीक है, जो लेमन बोल रहे हैं बेटा, लेमन क्यों नहीं रहेगा? अरे आप लेमन को मच्छी बोलते हो, फ्लावर बोलते हो, सॉरी, लेमन को फूल बोलते हो, लेमन को फूल बोलते हो, लेमन का कोड वर्ड रखा फूल, बराबर। तो फूल का भी तो कुछ कोड वर्ड रखोगे ना, तो फूल का कोड वर्ड क्या है? फिश है, ये समझा? ठीक है, देखो एक बार ये समझ लो, एक बार ये सवाल समझ लो, एक दो बच्चों को दिक्कत जा रही है। देखो समझो भाई, ऑरेंज, ऑरेंज को हमने क्या कोड दिया? ऑरेंज को हमने कोड दिया लेमन, ठीक है। फिर एक्चुअल वर्ड में जो लेमन है, सेवेंथ और एट्थ सेम है, प्लीज ये मत बोलना कि सर आप सेवेंथ भी समझा दो, मैं एट्थ समझा रहा हूं, सेवेंथ उसका भाई है, ठीक है। अगर लेमन बोला तो लेमन को हमने क्या कोड किया? फ्लावर से। सर जो एक्चुअली फ्लावर होते हैं ना, उसके लिए हमने कोड रख दिया क्या? फिश। सर जो एक्चुअल लैंग्वेज में हम लोग फिश बोलते हैं ना, उसको हमने कोड कर दिया कैसे? टेल से, दुम, है ना। जो एक्चुअल लैंग्वेज में हम दुम बोलते हैं ना, उसको हमने कोड कर दिया पेन से। सिंपल। अब आपको क्या बोला है? आपको ये बोला है भाई साहब कि ये है शब्द, ये वर्ड्स दिए हैं और ये दिए हैं आपको उसके कोड, ये आपको उसके कोड दिए हैं। अब आपको ये बोला है कि भाई साहब रोज क्या है? रोज गुलाब, गुलाब क्या है भाई साहब? वो एक फ्लावर है। अगर फ्लावर है तो फ्लावर का कोड क्या है? मच्छी, मच्छी फ्राई। समझ में आए? बताओ समझा क्या?
प्रतीक प्रसन्ना सितंबर से, ठीक है। ऑरेंज क्यों, ऑरेंज कैसे होगा रे फिश का, अरे ऑरेंज नहीं होगा ना, अभी समझाया ना कैसे होगा, समझ में आया, समझ में आया? चलो ओके ओके ओके, चलिए आगे बढ़े। चलो ये भी भाई जो हम लोग लास्ट में करने वाले हैं उसका भाई है, है ना। क्वेश्चन नंबर नाइन जो है ये भी हम लोग जो लास्ट में करने वाले हैं उसका भाई है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नाइन ये भी लास्ट में, ठीक है। चलो अब भाई साहब last question, if A stands for plus, A का मतलब क्या है, प्लस है, बी का मतलब क्या है, माइनस, सी का मतलब क्या है, इनटू। तो भाई साहब इसका वैल्यू बताओ, सिंपल है ना। तो आपको क्या करना है भाई साहब, आपको सी की जगह पे ये रखना है, ए के जगह पे क्या रखना है, प्लस रखना है, और सी की जगह पे इनटू, बी की जगह पे क्या रखना है, माइनस। चलो सॉल्व करो इसको। सॉल्व भी भाई कितना, मतलब इसको क्या करेंगे, ten into four plus four into four minus six, बताओ आंसर क्या रहेगा। Ten into four plus four into four minus six, answer क्या रहेगा भाई बता। क्या बात है यार, नजर नजर ना लग जाए मेरे बच्चों को, क्या आंसर दिया है, वाह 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 वाह, क्या आंसर दिया है, एक number. To be honest guys, jokes apart, बहुत बढ़िया। मुझे लगा नहीं था इतने जल्दी आप लोग आंसर दे दोगे, मुझे लगा नहीं था। क्या बात है भाई। 40 प्लस 16 माइनस 6 कितना हो जाता है, 50 हो जाता है। Very good guys, very good, very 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 good. क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है। अच्छा यहां तक अगर जम गया, यहां तक अगर जम गया तो जीटीजी बोल देंगे, यहां तक अगर जम गया है तो जीटीजी बोल देंगे भाई, ठीक है, ग्रेट। चलो अब एक काम करते हैं, just give me a moment, हाँ मेरे को एक मिनट दो, अभी अपन लोग प्रैक्टिस करते हैं, ठीक है। Let us practice some questions अपने चालीसा के। क्या बोलते भाई, चालीसा के थोड़े क्वेश्चंस अपन प्रैक्टिस कर लेते हैं, चालीसा के क्वेश्चंस, ठीक है। चलो चालीसा जो अपना CSCART का जो चालीसा बुक है Logical Reasoning वाला है ना, वो वाले चालीसा के बुक पे आ जाओ आप लोग। चालीसा का जो पेज नंबर है पेज नंबर 272, चालीसा का पेज नंबर है 272। चलो आ जाओ, चालीसा का पेज नंबर है 272, आ जाओ भाई। चालीसा का पेज नंबर 272, आ जाओ फटाफट आ जाओ। ठीक है, आपको अगर ये बुक की सॉफ्ट कॉपी चाहिए, Deepti thank you so much, अगर आपको ये बुक की सॉफ्ट कॉपी चाहिए तो ये वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी, ये वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप लोगों को मिल जाएगी। ठीक है, डोंट वरी, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में देखो आपको मिल जाएगी चालीसा, उसका पेज 272 पे आ जाओ। ठीक है, चलो भाई साहब पहला पहला, अच्छा ऐसे आंसर नहीं देना है अभी, आप लोग को प्रैक्टिस करना है, आप लोगों को प्रैक्टिस करना है और आप लोग मुझे पैटर्न बताओगे, आप लोग मुझे पैटर्न बताओगे। भाई साहब अगर ओ आर को कोड किया है पी एस के तौर पे, ए टी को कोड किया है बी यू के तौर पे, तो एंड को कैसे कोड करेंगे भाई साहब? ओ प्लस वन करोगे, आर प्लस वन करोगे तो पी और एस मिलता है। तो एंड में भी आप क्या करो, plus one plus one plus one करो। एंड में भी क्या करेंगे, plus one plus one plus one. तो भाई ई के बाद क्या आता है, एफ, एन के बाद ओ। मिला क्या, समझा क्या? गोविंद गर्ग यस, वो खुद करता है, खुद करता है। समझ में आया ये आंसर कैसे आया, वो समझ में आया गाइस? समझा समझा समझा, चलो वेरी गुड। ठीक है भाई साहब, अब next question, in a certain code mystify, mystify को कोड किया है इस तरीके से, मिस्टिफाई को कोड किया है इस तरीके से, तो भाई साहब नेमेसिस को कैसे कोड करेंगे? अब आप देखो मिस्टिफाई का कोड क्या है, मिस्टिफाई का कोड है N Z T U J sorry G Z. भाई साहब अब देखो इसमें पैटर्न ढूंढो, इसमें पैटर्न सर कैसे ढूंढेंगे पैटर्न सर एग्जाम में हमारा दिमाग नहीं चलेगा सर, आप तो यहाँ पे करा रहे हो सर, मेरे को एग्जाम में दिमाग नहीं चलेगा, मैं टेंशन में रहूंगा, कैसे करूंगा सर। देखो एग्जाम में क्या करना है आपको, आपको ये वर्ड जो है ना उसके बीच में और इसके बीच में क्या रिलेशन है वो ढूंढना है। पहला अल्फाबेट और यहां का पहला अल्फाबेट क्या आसपास है क्या वो देखो। यस, एम और एन तो आसपास है, मतलब अगर मैंने प्लस वन किया तो एन आ जाता है। वाई में प्लस वन किया, अरे मेरे भाई मेरे भाई मेरे भाई, वड़ा पाव खाए वड़ा पाव खाए मेरे भाई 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 भाई, ये देखो भाई साहब यहाँ पे प्लस वन किया, यहाँ पे भी प्लस वन किया, यहाँ पे भी प्लस वन किया, सब जगह पे प्लस वन चल रहा है। आई में प्लस वन करो, अरे कुछ तो भी छूट गया क्या? हाँ जे छूट गया, वही तो मैं बोलूँ आई जे, वही तो मैं बोलूँ आई के बाद जी कैसे आ गया मेरे भाई। चलो plus one plus one plus one, गुलाबी आंखें जो तेरी देखी, शराबी ये दिल हो गया, संभालो मुझको ओ मेरे यारो, यहाँ पे प्लस वन करना है रे। समझ में आया क्या मेरे प्यारे बच्चों, बता दो मुझको थोड़ा इसका आंसर। बताओ भाई क्या आएगा इसका आंसर? भाई साहब ओ के बाद में, सॉरी एन के बाद में क्या आएगा? ओ, ई के बाद में एफ, एम के बाद में एन, ई के बाद में F, S T I J T. लो भाई, भाई मेरे भाई भाई भाई, देखो जरा, देखो देखो देखो, ये रहा आंसर ऑप्शन बी। जम रहा है, समझा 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 गाइस? अरे ऑप्शंस, ऑप्शंस देखो, अब यहां पे अगर अपने को ये पैटर्न समझ में आ गया ना बच्चे, तो ऑप्शंस देखने की जरूरत ही नहीं है। ऑप्शन पैटर्न समझ में आ गया तो ऑप्शंस देखने की भी जरूरत नहीं। अरे अपना तो आंसर सही रहेगा भाई, समझा? चलो आगे बढ़ते हैं, let's move on, let's move on. भाई साहब इफ टैप, अगर टैप को कोड किया है एस जेड ओ, तो भाई साहब फ्रीज को कैसे कोड करेंगे? आप लोग इसका पहले पैटर्न बताओ, पैटर्न के साथ में आंसर बताओ, पैटर्न के साथ में आंसर बताएंगे। एक्सक्यूज मी, बताओ भाई पैटर्न, पैटर्न के साथ में आंसर बताएंगे। क्या बात है, minus one is the pattern, very good very good, minus one minus one minus one, very good. यहां पे क्या हो रहा है भाई, यहां पे minus one minus one minus one का पैटर्न चल रहा है। टी माइनस वन करोगे तो एस मिलेगा, ए माइनस वन करोगे तो जेड मिलेगा, पी माइनस वन करोगे तो ओ मिलेगा। मतलब माइनस वन मतलब क्या है, उसके पहले एक अल्फाबेट पहले, एक अल्फाबेट पहले जा रहे हैं। तो भाई साहब फ्रीज को आप बताओ यार, एफ के पहले क्या आएगा, एफ के पहले क्या आएगा, ई आएगा, ठीक है। आर के पहले क्या आएगा, क्यू आएगा, ई के पहले क्या आएगा, डी आएगा, है ना। तो ई क्यू डी डी आना चाहिए, E Q D D option D है, ई क्यू डी डी। अच्छा अब एक चीज और ध्यान रखो, अगर आप लोगों को अल्फाबेट्स ऐसे रिवर्स ऑर्डर में ध्यान नहीं है तो सिंपल पता है कैसे ध्यान रख सकते हो आप, ये ध्यान रखो आ यार आर जो है वो 18 पे आता है तो 17 पे क्या आएगा, अच्छा खतरा 17 क्वेश्चन क्यू, ऐसे भी याद कर सकते हो, ठीक है। चलो option D is the answer. Sir कैसे, सर फ्रीज को बोला उसने, F R E E Z E, यहां पे minus one minus one minus one minus one minus one minus, मतलब एक एक अल्फाबेट पीछे आना है, एक एक अल्फाबेट पीछे। एफ के पहले क्या आता है, ई आता है, आर के पहले क्या आता है, क्यू आता है, ई के पहले क्या आता है, डी आता है, ई के पहले डी, जेड के पहले वाई और ई के पहले डी। ये रहा भाई, समझ में आया क्या? ठीक है, चलो आगे बढ़े, लेट्स मूव ऑन। भाई in a certain code Sikkim, Sikkim is written as ये। चलो बताओ भाई इसका पैटर्न क्या है, ये बताओ। सिक्किम को अगर इस तरीके से लिखा है मतलब इसका पैटर्न क्या है ये आप लोग बताएंगे। Priyanka Jaiswal thank you so much, very good, I hi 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 hi, very good very good. भाई साहब S T I J K L है ना, ना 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 भाई साहब प्लस वन प्लस वन नहीं हो रहा है, यहां पे थोड़ा सा खेला हो रहा है, खेला भाई साहब। यहां पे क्या हो रहा है, एस के बाद में प्लस वन किया तो टी आएगा, है ना भाई। आई में माइनस वन करोगे तो एच आएगा। पैटर्न क्या चल रहा है, plus one minus one plus one minus one, है ना। के प्लस वन करोगे तो एल आएगा, है ना। के माइनस वन करोगे तो जे आएगा, आई प्लस वन करोगे तो जे आएगा और एम माइनस वन करोगे तो एल आएगा।
प्लस वन माइनस वन, तो लगाओ भाई ट्रेनिंग में plus one minus one, plus plus one minus one, plus one minus one, plus one minus one. Option नहीं देखना है, ऑप्शन नहीं देखना, ऑप्शन यार बाद में देखेंगे, पहले ऐसे आंसर तो निकालो, थोड़ा इसको ट्रेन करो, बिना सपोर्ट के आंसर निकालो। क्या आएगा भाई? अरे क्या आएगा बताओ। यहां पे अगर आप करोगे तो U है ना, यहां पे क्या आएगा Q। अरे समझ में आएगा भाई, है ना। A प्लस वन करोगे B आएगा, I यहां पे आएगा H, N के बाद आएगा पंद्रह सोलह चाटे तो O, I यहां पे आएगा H, N के बाद आएगा O, G, F। अरे नहीं सॉरी सॉरी सॉरी, हाँ F बराबर। भाई कौनो आंसर है बताओ, कौनो आंसर है, कौनो आंसर है? आंसर अब मैच कर लो भाई, कौन सा है? ऑप्शन बी है, ऑप्शन बी। समझा क्या, समझा क्या भाई साहब? मजा आ रहा है, कंसेप्चुअल क्लैरिटी के साथ में कर रहे हैं अपन, है ना। एक एक चीज बाल की खाल निकालते हुए जा रहे हैं भाई, एकदम बिना पेन पेपर के कैसे सॉल्व होगा सर, ये आपने तो टेंशन दे दिया। अरे भाई पेन पेपर के साथ में सॉल्व हो गया ना, अगर ये पेन और पेपर के साथ में सॉल्व हो गया, मैं गारंटी देता हूं दूसरी तीसरी बार जब आप खुद से सॉल्व करोगे ना पेन पेपर के साथ, उसके बाद में आपको जब पेन पेपर के साथ में कॉन्फिडेंस आ गया, नेक्स्ट स्टेप है बिना पेन पेपर के सॉल्व करना, आराम से आएगा, आराम से आएगा, ठीक है, पक्का। चलो भाई साहब नेक्स्ट, भाई साहब मेंशन को कोड किया है इस तरीके से, मेंशन को कोड किया इस तरीके से। चलो आप लोग पैटर्न बताओ, मेंशन को इस तरीके से कोड किया है, पैटर्न आप लोग बताएंगे। चलो फटाफट ढूंढो, पैटर्न बताओ, है ना। प्रकाश रिया को भूख लग गई, खाना खा लो बेटा, रिया जाओ खाना खाओ। क्या बदमाश बच्चे, ठीक है। नमन लव यू टू बेटा, thank you so much, God bless you बेटा। क्या बात है, नहीं नेगेटिव मार्किंग नहीं है, पैटर्न बताओ, क्या बात है। स्टार्टिंग के लेटर में माइनस वन किया है, क्या बात है भाई, क्या बात है, पूरा एक्सप्लेनेशन के साथ। हाँ, फिर टू टू अल्फाबेट्स को अरे रे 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 रे, क्या मतलब एक नंबर यार, क्या ऑब्जर्वेशन है। देखो एक चीज ध्यान रखो यार, ये एम और एल, इसका कोड मैं यहां पे लिख लेता हूं जस्ट फॉर कन्वीनियंस, है ना, L N E I T N O. अगर आप इसको गौर से देखो, <coughs> सॉरी, ये एल और एम आसपास ही है, है ना। अगर आप इसको देखोगे तो क्या किया है, माइनस वन माइनस वन, ठीक है। बट यार ये एन तो यहां है, ये ई तो यहां है, ये आई तो यहां है, ये टी तो यहां है, ये एन तो यहां है, ये ओ तो यहां है। उसने क्या किया, लो भाई पहले वाले अल्फाबेट को आपको क्या करना है, माइनस वन। अरे पी के पहले क्या आता है, ओ, है ना, फिर ओ टी ए, फिर E T N R, O T A E T N R, O T A E T N R. देखो भाई O T A E T N R का है, O T A E T N R, option C, O T A E T N R. क्या बात है, सिया ने डायग्राम के साथ में दे दिया, O T A E T N R, very good. अब समझ में आया कि गाइस क्या हो रहा है, वो समझ में आया, क्या हो रहा है वो समझ में आया, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। In a certain code could is written as ये, बताओ भाई कुड को क्या लिखा है, B N T K C, बताओ कैसे लिखा, क्या पैटर्न क्या है वो बताओ। पैटर्न पैटर्न पैटर्न, पहले पैटर्न, पहले पैटर्न, क्या बात है, minus one minus one minus one, सब जम गया भाई साहब। देखो क्या कर रहे हैं, मैं तो बता भी नहीं रहा हूं, या आप ही लोग बता रहे हैं। सर सी के पहले बी आता है, ओ माइनस वन है ना, यहां पे भी माइनस वन, यहां पे माइनस वन, यहां पे माइनस वन, क्या चल रहा है? अरे भाई करो, minus one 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 minus one. चलो एम के पहले क्या आएगा, बारह पे क्या आता है भाई, एम तेरह पे आता है तो बारह पे क्या आता है, एल आता है। एल से शुरू होने वाला कोई अल्फाबेट है क्या? एल से शुरू होने वाले दो अल्फाबेट है। चलो फिर ओ के पहले क्या आता है, एन, यू के पहले टी। तो भाई साहब अगर आप देखोगे तो ऑप्शन बी आता है आंसर, ऑप्शन बी।
समझ में आया क्या मेरे भाई? समझे समझे? एक सेकेंड गाइस, समझे समझे? सी होगा। अरे एक बार देख लो भाई, अरे एक बार देख लो, देख लो, एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट। यू, यू के पहले आएगा ओ, ओ हो हो, हाँ हाँ हाँ, सॉरी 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 सॉरी, सही बोला सही बोला सही बोला, है ना? नहीं नहीं नहीं, अरे कहां से सही बोला रे, कुछ भी बोलते हो क्या? कुछ भी कुछ भी कुछ भी। क्या आएगा आंसर? सी ओ, हाँ क्या बात है। यू के पहले आएगा टी, एल के पहले, हाँ यू के पहले टी आएगा बराबर। चलो ऑप्शंस बाद में देखते हैं। एल के पहले क्या आएगा भाई? के, डी के पहले क्या आएगा? सी आएगा। आई के पहले नाइन एट पे आएगा एच, एम के पहले, एन के पहले एम और जी के पहले एफ। देखो भाई ये ऑप्शन कहाँ है? ओहो यस, आप लोग एकदम सही हो, मेरी गलती भाई। Option C is the answer, option C is the answer. Yes yes yes, एकदम सही एकदम सही, हाँ जी हाँ जी एकदम सही, ठीक है एकदम सही। सी ही आ रहा है, सी ही आ रहा है, है ना? चलो ग्रेट ग्रेट। नेक्स्ट अगर अपन लोग करें तो भाई साहब मंकी को कोड किया है इस तरीके से। मंकी का कोड अपन यहां लिख लेते M D J M N L. तो भाई देखो अगर आप ये वर्ड्स को, लेटर्स को देखोगे तो एक्स और एम बहुत दूर है, एक्स और एम बहुत दूर है, डी और ओ एक्सक्यूज मी काफी डिफरेंस, एल ये भी कोई रिलेशन नहीं बन रहा है, कोई पैटर्न नहीं बन रहा है। बट हाँ अगर आप देखो एक्स और वाई आसपास है, है ना, डी और ई आसपास है, जे और के आसपास है, एम और एन आसपास है, एन और ओ आसपास है, एल और एम आसपास है। मतलब क्या किया, रिवर्स करके माइनस वन कर दिया, रिवर्स करके क्या किया है, माइनस वन कर दिया है। भाई साहब इसने क्या किया है, रिवर्स और minus one minus one minus one minus one minus one. तो लो भाई टाइगर को कैसा करना है, टाइगर को भी आपको रिवर्स करना है और माइनस वन करना है। बताओ भाई कोड क्या रहेगा? टाइगर को रिवर्स करके अगर माइनस वन करोगे तो कोड क्या रहेगा?
टाइगर को रिवर्स करके माइनस वन करेंगे। बताओ, देखो आर के पहले, आर के, अरे भाया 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 क्या बात है, very good very good very good. ठीक है, आर के पहले, आर के पहले क्यू आएगा, है ना। ई के पहले क्या आएगा भाई? डी, एफ, एफ, आई के पहले एच और टी के पहले क्या आता है? एस। समझे? देखो भाई ये कहां मैच हो रहा है, ऑप्शन ए, ऑप्शन ए सही बोले क्या? सही लेटर्स से बी बन रहा है ये लेटर्स। चलो क्या ये चीज क्लियर है, समझ में आया क्या भाई? ठीक है चलो अब देखो ध्यान से सुनो, if cigarette is coded as ये, अब सिगरेट का कोड अपन यहां लिख लेते हैं। सिगरेट का कोड क्या है? जी आई सी, फिर ई आर ए, फिर E T T, E T T है, हाँ। सिगरेट को ऐसे कैसे कोड किया होगा? सिगरेट को ऐसे कैसे कोड कर दिया? अगर आप देखोगे गौर से भाई, ये सी तो यहां है, ये आई तो यहां है, ये जी तो यहां है, मतलब इसने क्या किया पता है, सिगरेट को तीन इसमें डिवाइड कर दिया, सिगरेट को तीन इसमें डिवाइड कर दिया भाई साहब। ये देखो सिगरेट को इसने डिवाइड किया, ये पहला पार्ट, ये दूसरा पार्ट और ये तीसरा पार्ट, और फिर इसको क्रिस क्रॉस कर दिया, इसको क्या कर दिया, रिवर्स। लो डायरेक्शन को भी करो भाई, डायरेक्शन ये R I D T C E N O I, ये आ गया भाई साहब, पहला ऑप्शन है आपका, मेरा पहला पहला ऑप्शन है ये। हो, समझ में आया क्या भाई? लाइक ठोक देंगे अगर समझ में आ रहा है तो, है ना। मुझे एक बात बताओ, आप लोग खुद से सॉल्व कर रहे हो गाइस, अभी आप खुद से सॉल्व कर रहे हो, पेन पेपर लग रहा है, I agree, है ना। एक और एक बार सॉल्व करोगे, दो तीन बार और सॉल्व करना हो जाएगा, बिना पेन पेपर के आपका आ जाएगा, इतना अच्छा कमांड आ जाएगा, ये मैं गारंटी देता हूं, ठीक है। कॉन्फिडेंस आ रहा है कि नहीं मुझे येस या नो एक बार चैट में बता दो। लग रहा है ना, सीख रहे हैं, नया चीज सीखने में आ गया, समझ में आ गया, कॉन्फिडेंस आ गया, ये जमा कि नहीं जमा, येस या नो चैट में बता दो भाई। अंकिता गुप्ता ओके ओके, यस, क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है, ग्रेट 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 ग्रेट, बढ़िया बढ़िया, ठीक है ठीक है। चलो तो आप लोग, आप लोग ध्यान से सुनो, ध्यान से सुनो। Question number eight, question number eight, question number nine, ठीक है, और क्वेश्चन नंबर टेन और question number eleven. Question number eight, nine, ten, eleven ये आपका होमवर्क है। क्वेश्चन नंबर एट, नाइन, टेन, इलेवन ये आपका होमवर्क है। होमवर्क करके आपको मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम करना है, डीएम कर देना, स्टोरी डालना है, स्टोरी डाल देना। अभिजीत डॉट जायसवाल से मैं आपको इंस्टाग्राम पे मिल जाऊंगा, ठीक है, आप वहां पे डाल सकते हैं इफ यू गाइज वांट, या तो फिर आप मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम कर सकते हैं। ये मैं आप लोगों को कल सॉल्व करवाऊंगा, बट आगे अभी कर रहे हैं, अभी छोड़ा नहीं हूं, आगे मैं और सॉल्व करवा रहा हूं। ये चार आपके होमवर्क है, ये चार क्वेश्चंस आपके होमवर्क है, ठीक है, टेन, इलेवन और यहां का एट, नाइन, ठीक है, क्या ये चीज क्लियर है? चलो अब एक और एक सवाल भाई लो। In a certain code, in a certain code Suraj is coded as twenty five, Praveen is coded as forty nine, तो अभिजीत को कैसे कोड करेंगे? आंसर बताओ भाई, बताओ बताओ बताओ। चैतन्य मेरे बच्चे, आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो ना, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, वहां से पीडीएफ डाउनलोड कर लो बच्चे। क्या बात है, क्या बात है, सिक्सटी फोर सर कैसे लाया? देखो वन टू थ्री फोर फाइव है ना, फाइव इंटू फाइव करेंगे ट्वेंटी फाइव आ रहा है, one two three four five six seven, seven into seven करेंगे फोर्टी नाइन आता है, one two three four five six seven eight, भाई एट इंटू एट करेंगे सिक्सटी फोर आ रहा है। तो सही आंसर दिया भाई आप लोगों ने, sixty four is the right answer, sixty four is the right answer. क्या ये चीज क्लियर है? एकदम आसान, ठीक है। तो इसमें, इसमें जो सवाल बच रहे हैं, इसमें जो सवाल बच रहे हैं ये वाले सवाल है ना, इसी के ये वाले सवाल और बुक के, ये देखो ये सेम सवाल है, जो बुक का सवाल है वही है। ये मैं अभी क्यों नहीं करवा रहा हूं, देखो मैं बताता हूं भाई। ये एल पी बी मतलब होता है रोजेज आर ब्लू, सिख ही का मतलब होता है रेड फ्लावर्स, तो कोई सेंस नहीं है। बस्सी साहब बोलते हैं, कोई सेंस है इस बात की? कोई सेंस नहीं, नॉन सेंस बात है, ठीक है। तो ये हम नोट्स से आपको कल बुक से कराएंगे, फिर उसके बाद में यहाँ के क्वेश्चंस कर लेंगे, फिर आगे बढ़ेंगे, ठीक है। तो ये रही हमारी डील। तो भाई साहब अगर आप लोगों को आज की क्लास में मज़ा आया है तो प्लीज़ ये वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, और लाइव चैट में नहीं, कमेंट्स में जरूर बताइएगा कि क्लास कैसा लगा। कल क्या इतना बढ़िया हम लोगों ने यार आ, क्या कहते हैं ट्रिक्स देखी और कमेंट्स सब लोगों ने किया ही नहीं। ट्रिक वाले लेक्चर में किसी ने कमेंट ही नहीं किया। शेयर कर दो उसको, वायरल कर दो, है ना, ट्रिक्स वायरल कर दो भाई, ठीक है। छोड़ो, आप लोग को अच्छा लग रहा है कमेंट में जरूर बताओ, अच्छा लगा, show some love. Till then I will see you tomorrow. हाँ, I will see you tomorrow. आगे का करेंगे, ये चीज़ कंप्लीट करेंगे। मज़ा आ रहा है, कॉन्फिडेंस आ रहा है, तो show some love and just remember to be kind and spread love in this world and love your parents. Mummy papa का सबसे ज़्यादा आदर करना है आपको, ये चीज़ याद रखो, बिकॉज वो जो भी करते हैं आप लोग को अभी लगता होगा कि बहुत प्रेशर डाल रहे हैं, मेरी सुनता नहीं है, कोई समझता नहीं है, बट गाइज उनसे ज़्यादा प्यार आपको दुनिया में कोई नहीं कर सकता, ना ही कोई करेगा। आपके माता पिता से ज़्यादा प्यार आपको कोई नहीं करता है और ना ही कोई कर सकता है। ये मैं आपको लिखकर गारंटी के साथ दे सकता हूँ। वो सब बाबू सोना कचरे में डालो भाई, वो कोई काम के नहीं रहते। प्लीज मेरी बात समझो, ठीक है। लव योर पेरेंट्स यार, अनकंडीशनल लव करो उनको, बहुत ज्यादा प्यार और रिस्पेक्ट दो अपने पेरेंट्स को, ठीक है। I will see you tomorrow. Till then just remember to be kind and spread love in this world and love your parents. Thank you so much. Take care. This was Abhijeet Jaiswal signing off. Take care. Bye bye. Good night. Like ज़रूर करना और कमेंट्स में बताना। बाय। सॉन्ग सुंदर सुंदर वो हसीना बड़ी सुंदर सुंदर, मैं तो खोने लगा उसके नशे में, बिन पिए बहका, एक दिन उसे भुला दूंगा मैं, उसके निशान मिटा दूंगा मैं, चाहूंगा ना मैं उस पत्थर को, जा उसे बता दे, है ना। तो भाई दैट्स ऑल। गाना भी गा लिया, सब कर लिया। कल मिलते हैं, ठीक है। कमेंट में ज़रूर बताना क्लास कैसा लगा। Bye bye.